दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% Selection में। कैसे हैं आप? आशा करता हूं दोस्त आप बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप देख रहे हैं कि back paper walo बड़ी लेटेस्ट अपडेट निकल गई है, बिल्कुल जस्ट अभी निकल कर आई है लखनऊ से, उसको प्रकाशित किया गया है। तो आइए फटाफट अंदाज में जिसकी बैक लगी है, back paper को कब अप्लाई करना है, कब उसके फॉर्म को फिल करना है, उसकी date भी aa chuki hai. आइए हम दोस्त बारी बारी से सारी चीज़ों को किस तरह से फॉर्म भरा जाएगा वे सारी बातें दोस्त आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस लेटेस्ट अपडेट के माध्यम से, जो कि लखनऊ से प्रकाशित की गई है, है ना। सचिव जी ने बताया है यहाँ पर, जैसे कि आप देख रहे हैं, है ना, 24/9/2022 को ये प्रकाशित की गई है। आइए दोस्त हम इसको अच्छे तरीके से पढ़ लेते हैं। पहले हम बात करते हैं विषय की, किस विषय में बात होगी। परिषद द्वारा आयोजित सम सेमेस्टर बैक वार्षिक back paper, विशेष back paper, है ना। उसके बाद में परीक्षा जून 2022 के परिणाम, परीक्षा परिणाम से संबंधित स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन कराए जाने के उपलब्ध में बात हमें करनी है। इसके संबंध में हमें बात करनी है कि back paper कब होंगे, रीचेकिंग का फॉर्म अप्लाई कब करना है, कब डालना है, ये सारी बातें दोस्त इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इस वीडियो को स्टार्ट होने से पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्त जैसे ही अपडेट निकल कर आती है लखनऊ से मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, है ना। तो आइए फटाफट अंदाज में हम बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं दोस्त आप कि उपरोक्त विषय के अवगत कराना है कि परिषद द्वारा आयोजित सम सेमेस्टर वार्षिक back paper, विशेष back paper परीक्षा जून 2022 का परीक्षा परिणाम परिषद द्वारा घोषित किया गया है, है ना, घोषित कर दिया गया है, जैसे कि आप जानते हैं 20 तारीख को। उसके बाद में उक्त परीक्षा से संबंधित ऐसे छात्र छात्रा जो अपने अंकों से संतुष्ट नहीं हैं, यानी असंतुष्ट हैं कि मेरे मार्क्स चालीस, पचास में से 40 आने चाहिए थे लेकिन इन्होंने 20 ही दिए हैं, जो असंतुष्ट हैं, है ना, तो वो अपने back paper का यानी रीचेकिंग का फॉर्म डाल सकता है। उसके बाद में वेबसाइट कौन सी, यहाँ पर किस वेबसाइट का हम यूज़ करेंगे, जैसे कि यहाँ पर देख रहे हैं W W dot result dot B T E U P dot, sorry exam dot in पर उपलब्ध लिंक, है ना, इस वाले उस पर लिंक करना है, इस वाले उस पर हमें जाना है, इस वाली साइट पर अप्लाई फॉर स्क्रूटनी, यानी स्क्रूटनी के फॉर्म को हम अप्लाई कर सकते हैं या, या कि फिर इवोल्यूशन वाले के माध्यम से किया जा सकता है, है ना दोस्त। उसके बाद में अगर हम देखिए पहले पॉइंट की बात करें तो स्क्रूटनी पुनर्मूल्यांकन हेतु वेबसाइट यानी रीचेकिंग, हम या तो रीचेकिंग का डाल सकते हैं या स्क्रूटनी का फॉर्म डाल सकते हैं, है ना, वो आपके ऊपर बात होती है। इसमें पाँच सौ रुपये लगते हैं, इसमें साठ रुपये लगते हैं, वो बात भी मैं दोस्त आपको बताने वाला हूँ। लाइन टू लाइन इसको पढ़ते हुए चलते हैं। है तो वेबसाइट W W dot result dot B T E U P exam dot in पर उपलब्ध लिंक अप्लाई फॉर स्कूटनी या इवोल्यूशन पर छात्र छात्रा अपने इनरोलमेंट नंबर एवं जन्मतिथि की सहायता से आवेदन ओपन कर सकते हैं, राइट। उसके बाद में दूसरा पॉइंट, उपरोक्त आवेदन प्रक्रिया में तीन चरण निम्न निम्न अनुसार हैं, है ना, तीन चरण होते हैं। उसके बाद में देखिए पहला अगर हम यहाँ पर देखें तो रजिस्ट्रेशन, स्क्रूटनी और इवोल्यूशन का, है ना। स्क्रूटनी या पुनर्मूल्यांकन का आवेदन करने के उपरांत छात्र छात्रा कतिपय विषयों में स्क्रूटनी या पुनर्मूल्यांकन चेक बॉक्स के माध्यम से, चेक बॉक्स के माध्यम से चयनित कर सकते हैं, जिसकी बैक लगी है, जिसको स्क्रूटनी का या रीचेकिंग का फॉर्म डालना है। सभी सभी कतिपय विषयों के में आवेदन स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन विकल्प चयन करने से उपरांत छात्र छात्राएँ अपने आवेदन के सेव प्रिंट बटन के माध्यम से सुनिश्चित कर सकते हैं, है ना। सुरक्षित कर आवेदन का प्रिंट ले ले लेंगे। इस प्रक्रिया के समाप्त होने के बाद छात्र छात्रा 24 घंटे के उपरांत द्वितीय विकल्प पे फीस ऑनलाइन के माध्यम से स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन शुल्क का भुगतान कर सकते हैं। अगर आप स्क्रूटनी का फॉर्म डालेंगे तो उसमें आपको साठ रुपये पे करने पड़ेंगे। अगर आपको पुनर्मूल्यांकन यानी रीचेकिंग का फॉर्म डालना है तो उसमें आपको पाँच सौ रुपये पे करने होंगे, है ना। आइए उसको भी हम बात करने थे कि पे कि, किस साइट पर पे करने हैं और किस तरह से किस बैंक से करने हैं। देखिए सूची सूची है कि किसी भी विषय में स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन में से एक ही विकल्प को चयनित किया जा सकता है, या तो स्क्रूटनी या फिर पुनर्मूल्यांकन यानी रीचेकिंग। अतः विषयों का चयन सावधानी पूर्वक किया जाए एवं छात्र छात्राएँ जिन विषयों की परीक्षा में सम सेमेस्टर वार्षिक पेपर या back paper विशेष back paper परीक्षा जून 2022 में सम्मिलित हुए हों उन्हीं विषयों का चयन करेंगे। यानी जो अभी आपने जिसमें आप असफल हुए हैं, जो अभी आ, आपका रिजल्ट आया है 20 तारीख को, उसमें आप असफल हुए हैं तो उसी के आप रीचेकिंग के फॉर्म डाल सकते हैं या फिर इवोल्यूशन उसके स्क्रूटनी के, राइट। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पर इसकी किस तरह से पे फ़ी पे करनी है और कितनी फ़ी पे करनी है। देखिए स्क्रूटनी है तो रुपीज़ साठ रुपये, स्क्रूटनी का फॉर्म डालेंगे तो साठ रुपये, जैसे कि मैं आपको अभी बता चुका हूँ। उसके बाद प्रति विषय एवं पुनर्मूल्यांक है तो रुपीज़ पाँच सौ रुपये, रीचेकिंग में पाँच सौ रुपये लगते हैं, पूरी कॉपी को रीचेकिंग किया जाता है। प्रति विषय की धनराशि निर्धारित है। पे फीस ऑनलाइन विकल्प में अगले पेज पर टर्म्स कंडीशन डायलॉग बॉक्स में आ, क्लिक कर आ, क्लिक कर अगले पेज पर जाएंगे, है ना। उसके बाद में अगले पेज फीस कटेगी, अगले पेज फीस कैटेगरी में बोर्ड फीस चयनित कर छात्र छात्राएं इनरोल्ड संख्या एवं जन्मतिथि संबंधित टेक्स्ट बॉक्स में डालकर सबमिट बटन क्लिक करेंगे, राइट। उसके बाद में इसके बाद अगले पेज पर प्रोवाइड डिटेल्स ऑफ पेमेंट छात्र छात्राएं अपना नाम, जन्मतिथि, web mobile number, email ID insert करने से करने के उपरांत कैप्चे में प्रदर्शित टेक्स्ट के टेक्स्ट को इंसर्ट कर सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे, है ना। यानी सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से चेक करके फिल करके उसको उसके बाद में सबमिट करना है, है ना। उसके बाद में यहाँ पर क्लिक करने के बाद में अगले वेब पेज पर verify detail and confirm confirm this transaction पर पहुंचेंगे। उसके बाद में छात्र छात्रा सभी डिटेल को चेक कर ये सुनिश्चित कर लेंगे ट्रांजैक्शन में प्रदर्शित हो रही जानकारी सही है या नहीं है, है ना। ट्रांजैक्शन में उपलब्ध जानकारी से संतुष्ट होने के उपरांत कंफर्म बटन, कंफर्म बटन पर क्लिक करेंगे, राइट। उसके बाद में अगले वेब पेज पर भुगतान के लिए विभिन्न विकल्प प्रदर्शित कर हो रहे होंगे। छात्र छात्राएं अपने आवेदन शुल्क का भुगतान चार विकल्पों के माध्यम से कर सकते हैं, है ना, चार विकल्प के माध्यम से कर सकते हैं। वो चार विकल्प कौन से, आइए समझते हैं। जैसे इंटरनेट बैंकिंग, एसबीआई या अदर बैंक, उसके बाद में कार्ड हो गया, कार्ड पेमेंट जैसे SBI ATM, CUM debit card, other card, other bank debit card या क्रेडिट कार्ड। उसके बाद में अदर पेमेंट मोड्स या एसबीआई ब्रांच या ने, नेफ्ट आरटीजीएस या यूपीआई आईडी से, राइट। इन सभी माध्यम से आप अपना जो पेमेंट है वो भुगतान कर सकते हैं लखनऊ की वेबसाइट यानी ऑफिशियल वेबसाइट पर, ऑफिशियल जो उनका अकाउंट है उस पर। अब जिन छात्र छात्राओं के पास internet banking, debit card, other card, credit card, NFT या फिर एनईएफटी या फिर आरटीजीएस यूपीआई की सुविधा उपलब्ध नहीं है, वो पेमेंट चालान का प्रिंट लेंगे। किसी भी एसबीआई ब्रांच में जाकर छात्र छात्रा पेमेंट चालान के माध्यम से अपना स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन का शुल्क जमा कर सकते हैं, है ना। तो किसी भी आप ब्रांच में जाइएगा एसबीआई की, वहाँ से आप अच्छे तरीके से चालान को लेकर के आप भर सकते हैं। उसके बाद में किसी भी भुगतान माध्यम उपयोग करने हेतु बैंक शुल्क संबंधित विकल्प के नीचे प्रदर्शित किए गए हैं। भुगतान करने से पहले बैंक शुल्क की जानकारी प्राप्त करने के उपरांत ही भुगतान कार्यवाही करें, है ना। I hope दोस्त ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी। उसके बाद में देखिए यहाँ पर हमसे कहा गया है कि after fees submission take receipt of payment, right. भुगतान करने के 24 घंटे उपरांत यानी 24 घंटे बाद छात्र छात्रा आवेदन के उपलब्ध आवेदन में उपलब्ध तृतीय विकल्प after fees submission take receipt of payment के माध्यम से पेमेंट रिसिप्ट का प्रिंट आवे, प्रिंट लेंगे। आवेदन एवं पेमेंट रिसिप्ट के प्रिंट आउट को अपने संस, अपने संस्था प्रधानाचार्य को जमा करेंगे, है ना। जब आपकी वो जो फीस जमा हो जाएगी उसकी रिसिप्ट निकलवाकर आप अपने प्रधानाचार्य को जमा करेंगे, है ना। उसके बाद में किसी भी प्रकार की असमंजस की स्थिति में हेल्पलाइन नंबर इक्यासी सत्ताईस अठहत्तर चौवन इक्यासी पर संपर्क स्थिति संपर्क स्थापित कर उसका समाधान प्राप्त कर सकते हैं, यानी उसका समाधान ज़रूर किया जाएगा, है ना। सूच्य है कि ऑनलाइन पेमेंट की सुविधा बैंक द्वारा उपलब्ध कराई जा रही है। किसी भी विषय परिस्थिति के भुगतान संबंधित परेशानी एवं विवाद के लिए संबंधित बैंक संपर्क पर त्रुटि समस्या का निस्तारण कर सकते हैं। भुगतान सभी संबंधित त्रुटि समस्या के लिए प्रविधिक।
शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ उत्तरदायी नहीं होगा। यानी आपको पेमेंट बिल्कुल सही तरीके से करना है। अगर आपने कहीं और पेमेंट कर दिया तो उसमें लखनऊ उत्तरदायी नहीं होगा, है ना। उसके बाद में स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन रजिस्ट्रेशन की तिथि 26 नौ 2022। देखिए दोस्त, यहाँ पर 26 नौ 2022 को आपका इवोल्यूशन का और स्क्रूटनी का फॉर्म अप्लाई आप कर सकते हैं 26 तारीख से। कब तक? दो दस दो हज़ार बाईस तक। एवं फी पेमेंट रिसिप्ट के प्रिंट आउट है तो अंतिम तिथि चार दस दो हज़ार बाईस है। परिषद द्वारा स्क्रूटनी एवं पुनर्मूल्यांकन हेतु उसके बाद उपरोक्त तो ऑनलाइन माध्यम के अतिरिक्त किसी अन्य माध्यम से आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। यानी चार दस दो हज़ार बाईस के कोई भी आवेदन होगा तो वह स्वीकार नहीं किया जाएगा, राइट। उसके बाद में आपसे अपेक्षा है कि अपने संस्थान में अध्ययनरत छात्र छात्राएं को कतिपय विषय में आवेदन करते समय दोनों विकल्प स्क्रूटनी पुनर्मूल्यांकन का चयन सावधानों पूर्वक किए जाने एवं जिन विषयों की परीक्षा सम सेमेस्टर back paper विशेष पेपर back paper विशेष पेपर या फिर परीक्षा जून 2022 से सम्मिलित हुए हों, उन्हीं विषयों का चयन किए जाने हैं तो संस्था स्तर पर सूचित करने का कष्ट करें। यदि छात्र छात्रा द्वारा अपने अपने चयनित विषयों में किसी भी प्रकार की त्रुटि समस्या होती है तो छात्र छात्रा स्वयं खुद ही उसका उत्तरदायी होगा, है ना। तो ये दोस्त, ये अभी लेटेस्ट अपडेट आप स्टूडेंट्स के सामने निकल कर आ रही है। मुझे उम्मीद है दोस्त ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। तब तक के लिए बने रहेगा, नेक्स्ट अपडेट के साथ में हम ज़रूर आपको मिलेंगे। तो God bless you students, love you and take care.